नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों की हुई बल्ले बल्ले, नौ हजार रुपये बढ़ेगी बेसिक सैलरी, एचआरए में भी होगी बढ़ोतरी। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों सातवें वेतन आयोग के तहत केंद्रीय कर्मचारियों का साल में दो बार महंगाई भत्ता बढ़ना तय माना जाता है। डीए में कितना इजाफा होगा यह एआईसीपीआई इंडेक्स पर निर्भर करता है। दुनिया भर के कई देश महंगाई की समस्या से जूझ रहे हैं। देश में महंगाई को लेकर आरबीआई आशंका जता चुका है कि महंगाई आने वाले समय में और बढ़ सकती है। यही कारण है कि आरबीआई मौद्रिक नीति को इस बार समय से पहले नवंबर में करने जा रहा है। लेकिन अगर महंगाई से अलग बात करें तो आने वाले समय में महंगाई भत्ता बढ़ने के आसार हो गए हैं। दोस्तों सितंबर के आखिरी सप्ताह में महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी का ऐलान हुआ है। इसे एक जुलाई 2022 से लागू किया गया है। डीए में अगला रिवीजन जनवरी 2023 से होगा। एक्सपर्ट का मानना है कि जिस तरह महंगाई के हालात हैं उससे आने वाले दिनों में महंगाई भत्ता फिर से चार प्रतिशत बढ़ सकता है। उम्मीद की जा रही है कि जनवरी में महंगाई भत्ता बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो जाएगा। दोस्तों महंगाई भत्ते का शून्य है, जैसे ही यह पचास प्रतिशत तक पहुंचेगा तो इसे शून्य कर दिया जाएगा। 2016 में जब सातवां वेतन आयोग लागू हुआ था तो उस समय महंगाई भत्ते को शून्य कर दिया गया था। पचास प्रतिशत के अनुसार जो भत्ता कर्मचारियों को मिल रहा है उसे बेसिक सैलरी में जोड़ा जाता है। उदाहरण के तौर पर अगर बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये होने पर उसे पचास प्रतिशत डीए का नौ हज़ार रुपये मिलेगा, लेकिन पचास प्रतिशत होने पर इसे बेसिक सैलरी में जोड़ा जोड़कर फिर से महंगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा। दोस्तों नियम तो यह कह रहा है कि कर्मचारियों को मिलने वाला पूरे डीए को मूल वेतन में जोड़ना चाहिए, लेकिन ऐसा करने में कई बार वित्तीय स्थिति आड़े आ जाती है। हालांकि 2016 में यही किया गया था। साल 2006 में जब छठा वेतनमान लागू हुआ तो पांचवें वेतनमान में दिसंबर तक एक सौ सतासी दशमलव डी ए मिल रहा था। पूरा डीए मूल वेतन में मर्ज कर दिया गया। आर हाउस रेंट अलाउंस में भी अगला रिवीजन तीन प्रतिशत का होगा। अधिकतम मौजूदा दर सत्ताईस प्रतिशत से बढ़कर एच आर ए तीस प्रतिशत हो जाएगा, लेकिन यह तभी संभव होगा जब महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत के पार हो जाएगा।
मेमोरेंडम के अनुसार डीए के 50 प्रतिशत क्रॉस होने पर एचआरए 30 प्रतिशत, बीस प्रतिशत और 10 प्रतिशत हो जाएगा। हाउस रेंट अलाउंस की category X Y Z class शहरों के हिसाब से है। दोस्तों, एक्स कैटेगरी में आने वाले केंद्रीय कर्मचारी को 27 प्रतिशत एच आर ए मिल रहा है या 50 प्रतिशत डी ए होने पर 30 प्रतिशत हो जाएगा। वहीं वाई कैटेगरी वालों के लिए यह 18 प्रतिशत से बढ़कर 20 प्रतिशत हो जाएगा और जेड कैटेगरी वालों के लिए यह 9 प्रतिशत से बढ़कर 10 प्रतिशत हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।